नमस्कार दोस्तों, और बहुत बहुत स्वागत है आपका study shala 2.0 में। और pet के जो मॉक टेस्ट है उसमें हमने भारतीय संविधान के चार मॉक टेस्ट कर लिए हैं और पिछले चैप्टर में हम संसदीय प्रणाली एवं भारतीय संसद के बारे में बात कर रहे थे। दोस्तों क्योंकि ये टॉपिक बहुत बड़ा है तो काफ़ी कुछ है कंटेंट अभी बाकी रह गया है, हो सकता है इसके बाद और एक टेस्ट और लग जाए इस चीज़ को कवर करने में। तो हम उम्मीद करता हूँ कि आप लोग तैयारी अच्छी चल रही होगी और रिवीजन अच्छे से कर रहे हो, क्योंकि अब ज़्यादा दिन बचा नहीं है। और उसी रिवीजन की आ, को एक और मजबूत आधारशिला देने के लिए मैंने ये pet का मॉक टेस्ट शुरू किया है। और अगर आपको इसमें कोई भी डाउट रहता है तो आप बेशक बिना किसी झिझक के कमेंट सेक्शन बता सकते हैं और अपने स्कोर ज़रूर बताइए प्लीज़, ताकि आइडिया लगे कि कौन कितने मार्क्स पा रहा है। ठीक है, चलिए समय ना गंवाते हुए आज के टेस्ट को शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है कि मौलिक कर्तव्य जो है वो आ, किस देश के संविधान से लिया गया। ये मैं बहुत बार आपको आ, करा चुका हूँ मौलिक कर्तव्य वाला जो क्वेश्चन है, और यहाँ पे आपको बताना कि ये किस देश से लिया गया। तो मौलिक कर्तव्य जो लिया गया वो रूस से लिया गया है। और ये कब ऐड किया गया था दोस्तों? ये बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में ऐड किया गया था। छिहत्तर में क्या था? उन्नीस सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर में जो है इमरजेंसी थी, उस समय इंदिरा गांधी की सरकार थी और जो फ़खरुद्दीन अली अहमद, ये हमारे उस समय के राष्ट्रपति थे, फ़खरुद्दीन अली अहमद। और फ़खरुद्दीन अली अहमद वो राष्ट्रपति हैं जिनकी डेथ जो है वो कार्यकाल में हुई थी। पहले राष्ट्रपति कौन है जिनकी डेथ कार्यकाल में हुई थी? वो थे आपके डॉक्टर जाकिर हुसैन। और डॉक्टर जाकिर हुसैन के बारे में एक और इम्पोर्टेंट बात आपको बता दूं कि इनका जो टेन्योर था वो मिनिमम टेन्योर था। मिनिमम टेन्योर के लिए जाने जाते हैं। इनके केवल दो साल का कार्यकाल था लगभग लगभग। तो ये इसलिए फेमस है। एक तो पहले ऐसे राष्ट्रपति जिनकी जो मृत्यु हुई थी वो इनके कार्यकाल के दौरान हुई थी। दूसरे कौन थे? फ़खरुद्दीन अली अहमद थे। और ये दो साल के जो टेन्योर था वो सबसे कम टेन्योर के लिए जाने जाते हैं। ठीक है, तो मौलिक कर्तव्य बयालीसवें संशोधन अधिनियम से जोड़ा गया था। और किसने रिकमेंड किया था? ये स्वर्ण सिंह कमेटी ने रिकमेंड किया था। ठीक है, स्वर्ण सिंह कमेटी थी जिन्होंने ये रिकमेंडेशन दिया था कि आप जो है मौलिक कर्तव्यों को भी लेकर आइए। शुरुआत में मौलिक कर्तव्य कितने थे? दस थे। भाग नंबर किसमें है मौलिक कर्तव्य? भाग आपका चार ए में है। ठीक है, शुरुआत में दस थे, लेकिन छियासीवें संशोधन अधिनियम से दस से कितने हो गए? ग्यारह हो गए। ये कब आया था? दो हज़ार दो में आया था। ठीक है, और अमेरिका से हमने क्या सबसे ज़रूरी चीज़ ली है? सब, सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों हमने यहाँ से लिया है न्यायिक पुनरावलोकन, जो हमारा जुडिशियल रिव्यू वाला सिस्टम है वो हमने यहाँ से लिया है। दूसरा हमने सबसे ज़रूरी चीज़ क्या ली है यहाँ से? अमेरिका से हमने फंडामेंटल राइट्स लिया। ठीक है, अमेरिका से हमने डी पी सॉरी ये उद्देशिका लिया है। ठीक है, उद्देशिका भी अमेरिका से लिया है। ठीक है, जापान से हमने क्या लिया? जापान से हमने procedure established by the law लिया है। ठीक है, इंग्लैंड से हमने क्या लिया है? इंग्लैंड से बहुत कुछ लिया है। हमारा जो संसदीय सिस्टम है, संसदीय सिस्टम वो हमने इंग्लैंड से लिया है। एकल नागरिकता हमने इंग्लैंड से ली है। ये दोनों ज़रूर इंपॉर्टेंट चीज़ें ये हमने इंग्लैंड से ली। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। मौलिक कर्तव्य संविधान में किस संशोधन के तहत जोड़ा गया था? अभी मैंने पिछले में आपको बताया बयालीसवें में। चौवालीसवें में क्या किया गया? फंडामेंटल राइट्स में संशोधन किया गया। और राइट टू प्रॉपर्टी जो थी आपकी, यानी कि प्रॉपर्टी का जो अधिकार था उसको हटाया गया और उसको कहाँ ले गया, आर्टिकल 300 ए में ले गया लीगल राइट के रूप में, ठीक है, लीगल राइट के रूप में। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ आपको जाननी चाहिए। चौवालीसवें संशोधन अधिनियम में फंडामेंटल राइट्स में पहले क्या थे, पहले टोटल सात फंडामेंटल राइट्स थे, ठीक है, उसको छः कर दिया गया, इसको हटा दिया गया तो छः फंडामेंटल राइट्स हो गए। तो कब हटाया गया था वो, चौवालीसवें। संतानवे में क्या किया गया था, कोऑपरेटिव सोसाइटी जो होते हैं उनको जो है संवैधानिक दर्जा दिया गया था। ये कब दिया गया, 2011 में दिया गया था। इसके तहत दो आर्टिकल जोड़े गए थे, एक नाइनटीन वन सी जोड़ा गया था और एक फोर्टी थ्री बी जोड़ा गया था, ठीक है। ये चीज़ें आपको यहाँ पे याद कर लेनी चाहिए। छियासवें में किया गया था, दस से जो हमारा जो फंडामेंटल आपके राइट वो मौलिक अधिकार होते हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ होती हैं, वो दस से ग्यारह हो गई थी। कौन सी ड्यूटी जोड़ी गई थी कि अपने जो बच्चे हैं छः से चौदह साल के उनको आप प्रॉपर शिक्षा प्रदान करें, ठीक है। भारत की संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है? संसदीय प्रणाली हमने आपको बताया, पिछले क्लास में भी बताया था, बार बार हमने जिक्र किया हुआ कि इंग्लैंड से हमने लिया है। कनाडा से हमारा जो संघीय शासन व्यवस्था है, संघीय शासन, ये हमने कनाडा से लिया है। अमेरिका से मैंने आपको बताया बहुत सारी चीज़। ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या लिया है, समवर्ती सूची लिया है। आप जानते ही होंगे कि जो सातवां शेड्यूल है, सातवां शेड्यूल, सातवीं जो अनुसूची है, इसमें जो है ये सब लिखा गया किसके पास कौन सी पावर होगी। तो इसमें बेसिकली जितने भी पावर्स है वो तीन पार्ट में डिवाइड है। केंद्र सरकार के हक अंदर क्या आता है, राज्य में क्या आता है, और दोनों के अंदर जो आता है वो होता है समवर्ती, ठीक है। तो पहले इसमें सत्तानवे था, अभी सौ हो गया है। इसमें पहले सड़सठ था, अभी इकसठ हो गया, बदलते रहता है, इसको कोई याद करने की जरूरत नहीं है। तो आप ये मान चलिए कि इकसठ बासठ के आसपास ही है। इसमें जो है करीब करीब बारह तेरह ड्यूटीज आते, सब्जेक्ट आते हैं, ठीक है। तो चलिए, मूल रूप से संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य थे? तो मूल रूप से आपके दस थे, मैंने अभी आपको बताया। ग्यारह कितने हुए, ग्यारह कब हुए थे? ग्यारहवां हुआ था आपका जो है छियासीवें संशोधन अधिनियम से, ठीक है, दो हज़ार दो में, जब क्या जोड़ा गया था कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को एजुकेशन दिलाना एक माँ बाप का कर्तव्य है। तो दस से टोटल ग्यारह हो गए थे छियासीवें संशोधन अधिनियम से। और जो आपका मौलिक कर्तव्य है वो भाग नंबर चार ए में है, रशिया से लिया गया है, स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन पर ऐड किया गया था और बयालीसवें संशोधन अधिनियम से ऐड किया गया था। तो याद कर लीजिए, ये सारी चीज़ें कभी भी पूछी जा सकती हैं, चाहे आपका पेट का एग्जाम हो, चाहे आपका कोई भी एग्जाम हो, इवन टेट SUPER TET में भी ये सब क्वेश्चन पॉलिटी के सेक्शन में आ सकते हैं, ठीक है। संसद के कितने भाग हैं दोस्तों? संसद के टोटल तीन भाग होते हैं।
आपके ये देखिए यहाँ पे संसद अगर है तो यहाँ पे एक होता आपका लोकसभा, जिसमें अधिकतम 550 सदस्य हो सकते हैं। फिर आपके आती है राज्यसभा, जिसमें अधिकतम 250 सदस्य हो सकते हैं। एक आपके आते हैं राष्ट्रपति, क्योंकि देखिए इससे इसलिए राष्ट्रपति को संसद का अभिन्न अंग बताया जाता है क्योंकि कोई भी बिल होगा लोकसभा से पास हो जाए राज्यसभा से हो जाए, लेकिन अगर राष्ट्रपति ने बोला कि नहीं हम इसको अपना अनुमोदन नहीं देंगे, ठीक है, एसेंट नहीं देंगे, तो वो बिल एक्ट नहीं बन पाएगा, ठीक है। इसीलिए कोई भी कानून बनने के लिए राष्ट्रपति का सहमति जरूरी है। इसलिए राष्ट्रपति जो है संसद के अभिन्न अंग है और राष्ट्रपति भारत के पहले सिटीजन होते हैं। आर्टिकल नंबर जो है 52, 53, 54, ये सारे आर्टिकल जो है राष्ट्रपति से रिलेटेड है, बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो इनका महाभियोग वाला आर्टिकल है। महाभियोग का जो आर्टिकल है वो 61 है, ठीक है। और जो इनकी माफ़ करने की शक्ति है, वो माफ़ी देने की जो शक्ति है आर्टिकल नंबर यानी कि अनुच्छेद नंबर बहत्तर में आती है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। राष्ट्रपति से रिलेटेड जो ये आर्टिकल है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, लोकसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं दोस्तों? पहले दोस्तों कितने होते थे? पहले होते थे पाँच सौ बावन, लेकिन क्या हुआ, एक सौ चारवां जो संशोधन अधिनियम आया था, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था पिछले साल, उसमें क्या किया गया, ये दो एंग्लो इंडियन वाली बात थी, एंग्लो इंडियन जो इलेक्ट होते थे इसको ख़त्म कर दिया गया। तो अब कितने हो सकते हैं? अब जो है पाँच सौ पचासी हो सकते हैं। पहले पाँच सौ बावन थे, लेकिन यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, अभी के समय में करंट सिचुएशन में पाँच सौ बावन नहीं होंगे, पाँच सौ पचासी होंगे, क्योंकि ये जो संविधान संशोधन अधिनियम एक सौ चार, इसको याद रखें। यहाँ पे दो तीन और बातें बता देता हूँ। सौवां जो संविधान संशोधन अधिनियम था, सौवां, इसमें बार बेरूबाड़ी यूनियन जो था, बेरूबाड़ी, उसको बांग्लादेश को दे दिया गया। एक सौ एकवां जो था वो जीएसटी से रिलेटेड है, ठीक है। एक सौ दोवां जो था ये जो आपका बैकवर्ड क्लास कमीशन होता है उसको कॉन्स्टिट्यूशनल राइट दिया गया। एक सौ तीनवां जो था वो ई डब्ल्यू एस से रिलेटेड था। एक सौ चार आपको मैंने अभी बताया, और एक सौ पाँचवां अभी हाल ही में दिया गया था कि स्टेट जो है यानी कि राज्य सरकार भी अब सोशली यानी कि सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोग वर्गों को पहचान कर सकती है, उनको सूची में डाल सकती है। पहले ये पावर केवल केंद्र सरकार के पास थी, लेकिन अभी राज्य सरकार के पास आ गई है। चलिए, राज्यसभा कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो यहाँ पे आपको बताना है, थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन डाला ताकि आप लोग आंसर दे सके। तो राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता दोस्तों। राज्यसभा जो है एक स्थायी वो है, सदन है, इसका विघटन कभी नहीं होता, इसका डिजोल्यूशन नहीं हो सकता। राज्यसभा का सदस्य जो होते हैं, राज्यसभा के सदस्य, उनका जो कार्यकाल होता है वो छः वर्ष का होता है, ताकि एक बटा तीन जो सदस्य हैं वो हर दूसरे वर्ष रिटायर हो जाते हैं, ठीक है।
और दूसरी एक खास बात यहाँ राज्यसभा से रिलेटेड बता दूँ, यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया कि 250 सदस्य अधिकतम हो सकते हैं। 12 सदस्यों का नामांकन कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। और ये कंपलसरी है दोस्तों, अनिवार्य है ये 12 सदस्य, ऐसा नहीं कि राष्ट्रपति चाहे तो करे, ना चाहे तो ना करे, ये अनिवार्य रूप से है, ठीक है। 12 सदस्यों का नामांकन। इससे पहले दो सौ अड़तीस जो है वो इलेक्ट होके आते हैं स्टेट असेंबली से, ठीक है। अब यहाँ पे और कुछ खास नहीं, राज्यसभा का जो सभापति होता है वो हमारे उपराष्ट्रपति होते हैं। उपराष्ट्रपति जो होता है आपका वो राज्यसभा का सभापति होता है, ठीक है। और ख़ास बात यह है कि उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा का सदस्य नहीं होता। तो जैसे देखिए लोकसभा का जो स्पीकर होता है वो लोकसभा का सदस्य भी होता है, लेकिन ये चीज़ राज्यसभा के केस में नहीं, राज्यसभा का जो सभापति होगा वो राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। तो ये बात आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। वास्तविक कार्यपालक कौन होता है संसदीय प्रणाली में? एक होता है जो है नाम का राजा, जैसे आपके राष्ट्रपति होते हैं, ये नाम के राजा हैं, ठीक है। और एक होता है प्राइम मिनिस्टर, ये काम के राजा होते हैं, इनसे यही असली पावरफुल होते हैं। तो जो वास्तविक कार्यपालक होता है, रियल जो एग्जीक्यूटिव होता है, वो कौन होता है यहाँ पे राष्ट्र प्रेसिडेंशियल संसदीय प्रणाली में? एक्चुअली में मंत्रिपरिषद होती है यहाँ पे, ठीक है। बट मंत्रिपरिषद किसके इशारों पे चलती है? प्राइम मिनिस्टर के। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे स्टार मार्क कर लीजिएगा। जो ये मैंने कंफ्यूज करने के लिए बस आपको क्वेश्चन दिया था, आप कई लोग आप में से सोच भी रहे होंगे मंत्रिपरिषद के आंसर्स को, लेकिन वो नहीं है। यहाँ पे सही आंसर जो है वो प्राइम मिनिस्टर है। मंत्रिपरिषद का हिस्सा है प्राइम मिनिस्टर, नो डाउट, लेकिन प्राइम मिनिस्टर जो कहेंगे मंत्रिपरिषद में ज़्यादातर वही होता है, ठीक है। चलिए, राज्यसभा में अधिकतम कितने सदस्य नामित हो सकते हैं? तो अधिकतम कितने हो सकते हैं? बारह। लोकसभा में पहले कितने नामित होते थे? दो होते थे, उसको खत्म कर दिया गया लोकसभा वाले को, कब? एक सौ चारवें संशोधन अधिनियम से। दोस्तों अब आपके ऊपर ये होता है कि आप चीज़ों को कैसे लिंक करके याद कर पाते हैं, ठीक है। अब मैंने राज्यसभा की बात की तो आपके दिमाग में कई सारी चीज़ें आनी चाहिए। राज्यसभा का सभापति कौन होता है, राज्यसभा का जो है कितने वर्ष का कार्यकाल होता है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, कितने मेंबर चुने जाते हैं, कितने मेंबर असेंबली से इलेक्ट होके आते हैं, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में एक बार में लिंक हो जानी चाहिए, ठीक है। दसवां क्वेश्चन जो है, राज्यसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? मैं बता चुका हूं आपसे 250 हो सकते हैं, पहले दो सौ बावन थे लेकिन अभी दो को हटा दिया गया है, ठीक है। लोकसभा और राज्यसभा में चुने जाने की निम्नतम उम्र क्या है? लोकसभा का जो इलेक्शन है उसमें अगर किसी को चुना जाना है तो उसकी उम्र होनी चाहिए 25 वर्ष, और राज्यसभा में अगर किसी को चुनना है तो उसकी वर्ष कितनी उम्र होनी चाहिए? 30 वर्ष। ये आपके आंसर्स हो जाएंगे 25 और 30। अच्छा, यहाँ पे एक बात बताइए, जो आपके गांव का पंचायत जो सचिव होता है यानी कि गांव का प्रधान होता है, कमेंट सेक्शन में आपको बताना है उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए मिनिमम, एक ग्राम के प्रधान की उम्र कितनी होनी चाहिए चुने जाने के लिए। आप कमेंट सेक्शन में जरूर आंसर करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है।
उत्तर प्रदेश की लोकसभा एवं राज्यसभा में कितने सदस्य चुने जा सकते हैं? मतलब आपको यहाँ पे बताना है कि उत्तर प्रदेश की जो लोकसभा है और राज्यसभा है वहाँ पे कितने मेंबर हैं जो चुन के जाते हैं, ठीक है। तो आपका जो आंसर होगा वो होगा इकतीस तो राज्यसभा के हैं और लोकसभा के कितने, अस्सी मेंबर हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल अभी मैंने बताया छः वर्ष का होता है और हर साल जो है एवरी ईयर यानी कि every two year second year मतलब दो साल में एक बटा तीन सदस्य जो है रिटायरमेंट होती है, मतलब एक तरह से उनका कार्यकाल खत्म हो जाता है। इस तरह से राज्यसभा कभी खत्म नहीं होती, राज्यसभा एक स्थायी सदन है, इसीलिए इसको अपर हाउस भी बोलते हैं, ठीक है। राज्यसभा का चेयरमैन कौन होता है? तो मैंने अभी आपको बताया राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है यानी कि सभापति जिसको बोलते हैं वो होता है उपराष्ट्रपति, और ये राज्यसभा का मेंबर नहीं होता, ठीक है। ये खास बात यहाँ पे देख लीजिए, सदस्य नहीं होता है, ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, क्योंकि लोकसभा के केस में ऐसा नहीं है, लोकसभा केस में स्पीकर जो है वो लोकसभा का सदस्य होता है। तो आपको ये चीज़ें जो है यहाँ पे रिवाइज करनी चाहिए, क्योंकि कंफ्यूज कर सकता है कि क्या राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है वो राज्यसभा का सदस्य होता है कि नहीं होता है, ठीक है। दल बदल में सदस्यों को बाहर निकालने का जो प्रावधान है वो किस अनुसूची में है? तो जो एंटी डिफेक्शन लॉ बोलते हैं, इसको दल बदल कानून बोलते हैं, वो आपके दसवें अनुसूची में डाला गया है। दसवीं अनुसूची जब आप पढ़ेंगे तो उसमें ये बताया गया है कि कौन जो है पार्टी ज्वाइन कर सकता है। तो मान लीजिए कोई अगर नामित किसी की अगर सदस्यता जो है नामांकन से मिली है तो वो अगर चाहे तो कोई पार्टी ज्वाइन कर सकता है, लेकिन छः महीने से कम समय में, उसके बाद वो नहीं कर सकता। कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट वो इंडिपेंडेंट खड़ा हुआ कोई पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकता, करता है तो दल बदल कानून के तहत उसको बाहर निकाला जा सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे दल बदल कानून में जो अंतिम जो डिसीजन होता है, लास्ट मतलब एक तरह फाइनल डिसीजन कौन देता है, वो स्पीकर देता है, ठीक है। स्पीकर का डिसीजन फाइनल होता है, लेकिन इस पर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है कि यार स्पीकर का ऐसे कोई ऐसा नहीं है कि मोदी जी ने बोल दिया, उनकी मेजॉरिटी थी कि फला आदमी ने पार्टी बदल ली, हमारे से दूसरे में चले गए और वो प्रॉपर तरीके से गए हैं, मान लीजिए वो इलीगली नहीं गए हैं, तो अगर मोदी जी ने बोल दिया स्पीकर को उनको हटा दीजिए, नहीं तो हम आपको हटा देंगे, तो ऐसी बात है। तो कई बार ऐसा होता है कि स्पीकर का डिसीजन जो है वो बड़ा ही अजीब व गरीब हो सकता है, तो उसी को जो है एक तरह से कायदे में रखने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कहा था कि स्पीकर जो भी डिसीजन देगा वो जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत आएगा, मतलब आप उसके अगेंस्ट कोर्ट में जा सकते हो। मानसून सत्र कब से कब तक होता है दोस्तों? तीन सत्र होता है टोटल संसद में। एक होता है आपका जो सबसे पहले शुरू होता है वो होता है बजट सत्र, जो आपका चलता है फरवरी से मई तक, ठीक है। ये बजट सत्र है, सॉरी यहाँ पे आपको ये चीज़ गलत है, हमें क्वेश्चन का आंसर क्या देना, मानसून सत्र पूछा, मैं ये बता रहा था। बजट सत्र जो आपका होता है फरवरी से मई तक होता है, ठीक है। इसके बाद आपका आता है मानसून, क्योंकि बारिश आ जाती है तो मानसून सत्र सत्र नाम दिया गया इसको, वो होता आपका जुलाई से सितंबर तक। तीसरा आपका जो सत्र होता है वो होता है यानी कि शरद ऋतु वाला सत्र, यानी कि जो शीत मानसून शीत सत्र होता है, शरद सत्र जो होता है मानसून का, वो होता है आपका नवंबर से दिसंबर तक। ये सबसे छोटा होता है, दो महीने का, दो मंथ का बस। तो हमें पूछ रहा मानसून सत्र, तो आपके जो आंसर हो जाएगा वो जुलाई से सितंबर, ठीक है। राष्ट्रपति के चुनाव में कौन कौन से सदस्य शामिल नहीं होते? दोस्तों यहाँ पे पूछा है शामिल नहीं होते, यहाँ पे आपको नहीं वर्ड देखना है, ठीक है। अब बता रहा, अब देखिए राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उसमें कौन कौन लोग शामिल होते हैं। पहले तो एमपी शामिल होते हैं, ठीक है, लेकिन नामित वाले नहीं, केवल चुने हुए एमपी, जो जिनको लोग चुन के भेजते हैं। जैसे मान लीजिए कोई नामांकन से गया है, जो मैंने वो बारह सीटें बताई थी आपको, उससे गया है, तो राष्ट्रपति के चुनाव में शामिल नहीं होगा। दूसरा जो एमएलए होते हैं ये भी नामित वाले नहीं, ठीक है, तो ऑल एमएलए नामित वाले नहीं और ऑल एमपीज वो भी नामित वाले नहीं। तो ये सारे एमएलए और सारे एमपीज भाग लेते हैं, तो नामित सदस्य जो हैं वो भाग नहीं लेते हैं। तो पूछा है कि कौन से सदस्य शामिल नहीं होते, तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो है आपका राज्यों के नामित सदस्य और संसद के नामित सदस्य, यानी वन और थ्री। यहाँ पे दो आंसर होंगे आपके, वन और थ्री, ठीक है। बजट किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? दोस्तों बजट जो शब्द है ये संविधान में मेंशन नहीं है, ये संविधान में लिखा नहीं गया बजट करके, ठीक है। क्या लिखा गया? एनुअल फाइनेंशियल रिपोर्ट एक तरह से, ठीक है, ये लिखा गया सब, ये संविधान में लिखा नहीं गया। और ये किस आर्टिकल में लिखा गया? 112 में लिखा गया। 110 में आपका क्या आता है? 110 में आपका आता है धन विधेयक। 117 में आपका क्या आता है? वित्त विधेयक। ये दो टाइप के होते हैं। 117 का जो पैरा वन है और पैरा थ्री है, ठीक है, दो विधेयक होते हैं। पचहत्तर मैंने आपको बता दिया था काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में, 112 यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब दोनों में अंतर क्या है धन विधेयक और वित्त विधेयक में? दोस्तों जो धन विधेयक है ज़्यादातर सरकार के पर्स से रिलेटेड होता है, जो हम खर्चा करते हैं एक फाइनेंशियल ईयर वगैरह में विदाउट टैक्सेशन, टैक्सेशन वगैरह के लॉ को हटा दीजिए, तो जो सरकार का जो पर्स है उसके बारे में कि हम कितना कहाँ से पैसा पाएंगे और कितना पैसा कहाँ पे खर्च करेंगे, तो ये लेखा जोखा सरकार को देना कंपलसरी है और ये सरकार देती है आर्टिकल नंबर 112 के तहत, ठीक है। और बजट भी एक तरह का धन विधेयक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप बजट को ही 110 आर्टिकल में सही मान ले। धन विधेयक का प्रकार है बजट, लेकिन बजट धन विधेयक जैसा कुछ नहीं है, उसकी प्रोसेस पूरी अलग होती है, वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको लाना ही लाना है, ठीक है। संसदीय प्रणाली में राज्य का प्रमुख कौन होता है? तो जो संसदीय प्रणाली है वहाँ पे राज्य का प्रमुख कौन होता है? अब यहाँ पे आपके ऑप्शन है राजा, रानी, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या जनता। तो जो संसदीय प्रणाली है वहाँ पे राजा रानी भी होते हैं। कौन एग्जाम्पल है इसका, आप इंग्लैंड में देख लीजिए, अभी हाल ही में क्वीन एलिजाबेथ की डेथ हुई है, ठीक है, क्वीन एलिजाबेथ टू थी वो, उनकी डेथ हुई है। तो उनकी जगह पे किंग कौन अब बने हैं? किंग चार्ल्स बने हैं, ठीक है। तो वहाँ पे राजा रानी वाला है, तो वो वो भी सही हो सकता है ऑप्शन, लेकिन वो राज्य का प्रमुख कौन पूछ रहा है? तो राजा रानी है और राष्ट्रपति है। राष्ट्रपति भी राज्य का प्रमुख होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपके ऑप्शंस हैं, अब मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया, देखिए इंडिया या वो मेंशन नहीं किया, तो आप ज़्यादा आमतौर पर अगर मान लीजिए इंडिया के बारे में पूछ रहा हूँ, क्योंकि हम लोग फिलहाल इंडिया में बैठे हैं, तो जो संसदीय प्रणाली है वो राज्य का प्रमुख राष्ट्रपति होता है, कहते हैं ना राजा, राष्ट्रपति राजा होता है, ठीक है। आखिरी सवाल है आज का, और उम्मीद करता हूँ कि सेशन आपको पसंद आ रहा होगा, और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको आज के सेशंस की इन्फॉर्मेशन, ये सारा रिवीजन वाला पैटर्न कैसा लग रहा है। और कल आपका एक फिर से सेशन होगा, शाम में होगा, समय अभी नहीं बता सकता, लेकिन कल शाम को एक फिर से एक और एक पॉलिटी का सेशन होगा, और मोस्ट प्रोबेबली कल के सेशन में हम ये ख़त्म कर देंगे। तो जो उत्तर प्रदेश की विधानसभा में सीटें पूछ रहा है तो यहाँ पे 403 सीटें होती हैं, ठीक है। आपको लोकसभा की सीटें मैं बता चुका हूँ 80 होती हैं, राज्यसभा की सीटें बताया हूँ 31 होती हैं, और लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि विधान परिषद, जो विधान परिषद है उसकी सीटें मैं आपको बता चुका हूँ 100 होती है। तो ये सारी चीज़ याद रख लीजिए, यूपी का एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो 403 सीटें यहाँ पे होती हैं। और अगर कोई डाउट होता आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए, आपके कमेंट्स का हमेशा वेलकम है। कोई भी दिक्कत होती है, कभी भी कुछ भी है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं अंकित सर के नंबर पे, और जैसा भी हो आप अपने सुझाव ज़रूर दीजिएगा, और उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे और जल्दी सेलेक्ट होंगे। कोई और दिक्कत हो तो आप ज़रूर बताइए। तब तक के लिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।